इंसान भी बहुत अजीब है ना, अपने बच्चों को सब कुछ देना चाहता है और अपने माँ बाप से सब कुछ लेना चाहता है। दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक वो जो मौका आने पर साथ छोड़ देते हैं और दूसरे वो जो साथ देने के लिए मौका ढूंढ लेते हैं। आप किस तरह के इंसान हैं, अपने अंदर झांकिए तो सही। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और हमारे जीवन को सबसे अधिक प्रभावित करने वाले बृहस्पति देव के कुंभ राशि में प्रवेश के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। इस एपिसोड में हम Mithun राशि पर बृहस्पति के गोचर परिवर्तन का क्या असर पड़ेगा इसके बारे में ही विश्लेषण करेंगे। क्या आप धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष यह चार प्रकार के पुरुषार्थ प्राप्त करना चाहते हैं? क्योंकि Brihaspati first house, fifth house, ninth house और टेंथ हाउस भावों के अर्थात चार भावों के कारक ग्रह हैं। इन चार भावों में स्थित बृहस्पति व्यक्ति को, जातक को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष यह चार प्रकार के पुरुषार्थ प्रदान करते हैं। बृहस्पति मनुष्य की भौतिक क्षेत्र में उन्नति ही नहीं करते, बल्कि आध्यात्मिक क्षेत्र में भी ज्ञान की चरम सीमा पर, हाईएस्ट एक्सट्रीम पर पहुंचा देते हैं। जीवन के महत्वपूर्ण विषयों पर बृहस्पति देव का अधिकार है, जैसे शिक्षा, विवाह, संतान, धर्म, धन, परोपकार। जीवन के इन पक्षों से संतुष्ट व्यक्ति निसंदेह भाग्यशाली होता है। एक महत्वपूर्ण ग्रंथ के श्लोक में वर्णित है कि ब्रह्मा जी ने कष्ट और दुख इन दोनों के भवसागर को पार करने के लिए बृहस्पति और शुक्र नामक दो चप्पू बनाए। इनकी सहायता से व्यक्ति दोष रूपी समुद्र को पार करके दूसरे किनारे तक पहुंच सकता है, जहां शुभ कर्म है। अतः सात्विक गुणों के प्रदाता बृहस्पति देव ही है। पौराणिक शास्त्रों के अनुसार बृहस्पति ग्रह ब्रह्मा जी का भी प्रतिनिधित्व करते हैं, रिप्रेजेंटेशन करते हैं। शास्त्रों में बृहस्पति देव को शील और धर्म का अवतार माना गया है। बृहस्पति देव को वैदिक ज्योतिष में आकाश तत्व इनका स्वामी माना गया है। इनका गुण विशालता, विकास और व्यक्ति के जीवन में विस्तार का संकेत होता है। बृहस्पति पिछले जन्मों के कर्म, धर्म, दर्शन, ज्ञान और संतानों से संबंधित विषयों के संतुलन का भी प्रतिनिधित्व, रिप्रेजेंटेशन करता है। यह शिक्षा और ज्ञान के प्रसार से संबंध है। जिनकी कुंडली में बृहस्पति उच्च होता है वे मनुष्य जीवन की प्रगति के साथ साथ कुछ मोटे या वसायुक्त हो जाते हैं, अतः चर्बी वाले लोग हो जाते हैं, किंतु उनका साम्राज्य और समृद्धि बढ़ती ही चली जाती है।
मधुमेह अर्थात डायबिटीज, इसका सीधा संबंध कुंडली में बृहस्पति से माना जाता है। पारंपरिक हिंदू ज्योतिष के अनुसार बृहस्पति की पूजा आराधना पेट को, आंतों को प्रभावित करने वाली बीमारियों से छुटकारा दिला सकती है तथा पापों का नाश कर सकती है। कर्क राशि फोर्थ नंबर की राशि में बृहस्पति उच्च के, तो मकर राशि टेंथ नंबर की राशि में नीच के माने जाते हैं। ये धनु राशि और मीन राशि के स्वामी हैं। सूर्य, चंद्रमा और मंगल के साथ में इनकी मित्रता है, तो शुक्र और बुध के साथ में शत्रुवत संबंध रखते हैं। राहु और केतु और शनि के साथ में इनका संबंध तटस्थ है, न्यूट्रल है। चंद्र लग्न अर्थात राशि से सेकंड, फिफ्थ, सेवंथ, नाइन्थ और इलेवेंथ हाउस में जब जब भी गोचरवश बृहस्पति देव आएंगे शुभ फल प्रदान ही करेंगे। शेष भावों में इनका फल सामान्य या अशुभ माना गया है। बृहस्पति कुंभ राशि में प्रवेश करने पर Mithun राशि को पंचम दृष्टि से, सिंह राशि को सप्तम दृष्टि से और तुला राशि को नवम दृष्टि से दृष्टिपात करेंगे। बृहस्पति देव जहां जहां भी दृष्टिपात करते हैं वहां वहां अपना शुभ प्रभाव दिखलाते हैं। 6 अप्रैल 2021 को बृहस्पति धनिष्ठा नक्षत्र के तीसरे चरण में प्रवेश कर जाएंगे, अर्थात कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे और 14 सितंबर तक कुंभ राशि में ही रहेंगे। धनिष्ठा नक्षत्र का स्वामी मंगल है, इस नक्षत्र के थर्ड चरण के स्वामी शनिदेव है। 20 जून 2021 को बृहस्पति वक्री हो जाएंगे और वक्री बृहस्पति ज्यादा शुभ माने जाते हैं, क्योंकि पापी ग्रह जब वक्री होते हैं तो अति पापी हो जाते हैं, शुभ ग्रह सौम्य ग्रह जब वक्री होते हैं तो अति सौम्य हो जाते हैं। तो बृहस्पति तो अति सौम्य ग्रह, बहुत ज्यादा शुभ ग्रह। वक्री चाल से चलते हुए बृहस्पति 14 सितंबर 2021 को तीसरी बार फिर से मकर राशि में पुनः प्रवेश कर जाएंगे। आपको याद होगा 29 मार्च 2020 से लगा करके और 30 जून 2020 तक पहली बार बृहस्पति मकर राशि में प्रवेश किए थे, वो ट्रेलर था। 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 तक भी बृहस्पति फिर से मकर राशि में थे और 2021 के मिडल में 14 सितंबर 2021 से लगा करके 20 नवंबर 2021 तक तीसरी बार बृहस्पति फिर से मकर राशि में होंगे। ऐसा बहुत कम देखा जाता है, ऐसा बहुत कम पाया जाता है, लेकिन यह विलक्षण है। 18 अक्टूबर 2021 को बृहस्पति देव फिर से मार्गी हो जाएंगे और फिर 20 नवंबर 2021 को एक बार फिर से सेकंड टाइम कुंभ राशि में लौट आएंगे।
बृहस्पति और शनि की युति समाप्त हो चुकी है बृहस्पति के कुंभ राशि में आने से। राहु की दृष्टि भी अब नहीं है बृहस्पति पर। अब कोरोना वायरस का असर समाप्त होने लगेगा। वो घड़ी, वो डेट, वो समय आ चुका है जब इस वायरस से हम सुरक्षित होने जा रहे हैं। लेकिन ध्यान रखना पड़ेगा कि 14 सितंबर 2021 से 20 नवंबर 2021 तक फिर से नए रूप में कोरोना वायरस का हमला संभव है। उस समय भी बृहस्पति देव फिर से मकर राशि में होंगे, शनि के साथ में होंगे, राहु की दृष्टि में होंगे। बृहस्पति देव के इस राशि परिवर्तन का प्रभाव सभी राशियों पर होगा। तो आइए इस राशिफल के माध्यम से डालते हैं उन प्रभावों पर एक नजर आपकी राशि पर कि आपकी राशि को क्या मिलने वाला है, शुभ या अशुभ, लाभ या हानि, यश या अपयश। आइए नजर डालते हैं। बृहस्पति आपकी राशि से सेवंथ हाउस और टेंथ हाउस अर्थात कर्म भाव और गृहस्थ सुख भाव, इन दोनों भाव के स्वामी है तथा राशि से नाइन्थ हाउस में गोचरवश बृहस्पति का प्रवेश होने वाला है। यह स्थिति शुभ है। बृहस्पति के इस परिवर्तन से आपका लग्न अर्थात आपकी राशि, थर्ड हाउस पराक्रम भाव और फिर शिक्षा और संतान भाव अर्थात फिफ्थ हाउस, इन भावों पर दृष्टि रहेगी। बृहस्पति के इस गोचर से भाग्य में उन्नति होगी तथा धर्म कर्म में सफलता मिलेगी। धार्मिक कार्यों में इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, रुचि बढ़ जाएगी, इन्वॉल्वमेंट बढ़ जाएगा और धन संपत्ति में भी भारी वृद्धि होने के संकेत मिल रहे हैं। भाग्य में विशेष उन्नति होगी। जीवन साथी और पिता के संबंध में कुछ कठिनाई से ही सही सुखों में वृद्धि प्राप्त करेंगे और रोजगार, व्यापार, कार्य, व्यवसाय, प्रोफेशन तथा सामाजिक स्थिति में सक्सेसफुल स्थिति में रहेंगे, सफलता पाएंगे। गवर्नमेंट से, राज्य सरकार से मान सम्मान तथा प्रमोशन प्राप्त हो सकता है। हर कार्य में सफलता मिलेगी। भाइयों से सुख और सहयोग विशेष रूप से प्राप्त होगा। हर ग्रह अपने से सप्तम भाव पर 180 डिग्री पर तो देखता ही है, लेकिन बृहस्पति को कुछ विशेष दृष्टि भी प्राप्त है, जैसे बृहस्पति पंचम दृष्टि से और नवम दृष्टि से विशेष दृष्टियां हैं। तो ऐसी स्थिति में सभी दृष्टियों के आधार पर आपको बृहस्पति का गोचर क्या फल देने वाला है, इस पर विस्तार से दृष्टि डालते हैं। बृहस्पति की पंचम दृष्टि आपके राशि भाव पर है अर्थात फर्स्ट हाउस पर है। इससे शरीर में सुंदरता बढ़ेगी, स्मार्टनेस आ जाएगी, या आप महिला हैं तो आप बहुत सुंदर दिखने लगेंगी, आकर्षित करने वाली स्थिति पैदा हो जाएगी। अर्थात जो शरीर में जो भी अट्रैक्शन होता है या बहुत ज़्यादा सुंदरता दिखाई देती है, वो सब कुछ आप में बढ़ेगी। मान सम्मान और प्रभाव बढ़ेगा। अच्छे स्वास्थ्य का, अच्छी एनर्जी लेवल का, अच्छी फिटनेस का सुख प्राप्त होगा और विद्वान के रूप में प्रतिष्ठा और अच्छी आय की प्रबल संभावनाएं बनेंगी।
बृहस्पति की सप्तम दृष्टि पराक्रम भाव पर होगी और इससे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। अपने पुरुषार्थ से, अपनी मेहनत से, अपनी एनर्जी से बहुत अच्छी सफलता पाएंगे। सरकारी सहयोग और उनसे अवार्ड, रिवार्ड या प्रशंसा प्राप्त होगी। अब बात करते हैं बृहस्पति की नवम दृष्टि, वो है शिक्षा भाव पर, अर्थात फिफ्थ हाउस पर शिक्षा और संतान भाव। बृहस्पति की नवमी दृष्टि है तुला राशि पर, जो कि बृहस्पति के लिए शत्रु राशि है, लेकिन फिर भी विनम्रता, उदारता, धार्मिक या आध्यात्मिक साहित्य में रुचि, सौभाग्य और कुशलता प्राप्त होगी। विद्या इसी गोचर में, बृहस्पति के इस गोचर में पुत्र संतान के जन्म का उत्सव होता है। संतान की, पुत्रों की उन्नति और वृद्धि होती है। संतान पक्ष से सहयोग मिलता है। ऐसा इसलिए क्योंकि बृहस्पति पंचम भाव का कारक भी है, संतान सुख का कारक भी है, इसलिए यहां पर शत्रु राशि होते हुए भी सुख की स्थिति बनेगी या सुखों में वृद्धि होगी। आइए अब बात करते हैं बृहस्पति देव अर्थात बृहस्पति ग्रह की शांति के वो विशेष उपाय। अगर आप बृहस्पति के गोचर के दुष्प्रभाव से पीड़ित हैं तो अब मैं जो आपको उपाय बताने जा रहा हूं वो आपको जरूर करने चाहिए, अवश्य ही करने चाहिए। सबसे पहले आपको दशावतार विष्णु कवच धारण करना चाहिए अथवा लक्ष्मी नारायण कवच धारण कर सकते हैं, या आप दोनों का एक साथ में भी कवच बना करके धारण कर सकते हैं, यह ज्यादा अच्छा होगा। बृहस्पति देव का रत्न है पुखराज, और पुखराज ज्यादा महंगा भी होता है, हर कोई व्यक्ति अफोर्ड नहीं कर सकता है, तो उसकी जगह पे सुनहला अर्थात गोल्डन टोपाज पहन सकते हैं। बृहस्पति ग्रह के यंत्र की अंगूठी बना करके धारण कर सकते हैं, या जो पेंडल पहनना चाहें वो बृहस्पति ग्रह के यंत्र के साथ में पुखराज या सुनहला जड़वा करके धारण कर सकते हैं। बृहस्पति ग्रह का पिरामिड या नवग्रह पिरामिड अपने शयन कक्ष में जहां आप सोते हैं वहां साइड टेबल पर रखें या उस रूम में रखें। इससे आपकी माइंड, बॉडी और सोल, इन तीन चीजों पर नेगेटिव असर नहीं होगा, प्रतिकूल असर नहीं होगा। और जब भी ग्रह चेंज होते हैं सबसे पहले उसका असर आपकी मन, मस्तिष्क पर, बुद्धि पर होता है, उसके बाद में शरीर पर होता है। तो शरीर पर और बुद्धि पर असर को नहीं होने दिया जाए तो व्यक्ति सुरक्षित रहेगा। इसके अलावा पारद विष्णु प्रतिमा घर की पूजा में स्थापित करके नित्य उस पर अभिषेक करना है। जल में थोड़ा सा इत्र की एक दो बूंद डाल करके और या फिर पानी और दूध में केसर मिला करके उसका अभिषेक कर सकते हैं। और अभिषेक करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का मनी मन उच्चारण करते रहें। और या फिर आपको कोई स्तोत्र आता है, पुरुष सूक्त आता है, जैसे श्री सूक्त लक्ष्मी का होता है तो पुरुष सूक्त विष्णु भगवान का है, वो सूक्त का उच्चारण कर सकते हैं, या कोई म्यूजिक इक्विपमेंट के थ्रू उसमें ऑन कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं, जिससे वो सूक्त का उच्चारण होता रहेगा और आप अभिषेक करते रहेंगे।
बृहस्पतिवार के दिन गुरुवार अर्थात थर्सडे गाय को गुड़ या केला खिलाएं। लेकिन हर कंट्री में तो गाय देखने को मिलेगी नहीं, तो ऐसी स्थिति में गुड़, केला या चने की दाल इत्यादि पीली वस्तुओं का दान कर सकते हैं। यदि ये भी आपकी कंट्री में संभव नहीं है तो फिर कोई ऑर्फन हाउस में, कोई भी ऐसी जगह पर जहां गरीबों को कुछ न कुछ खाना फ्री में खिलाया जाता है, वहां पर ये चीज़ें आप भेंट कर सकते हैं, अवेलेबल करा सकते हैं उनको। आइए अब बात करें मंत्र जाप की, क्योंकि ये मंत्र जाप हर कोई व्यक्ति कर सकता है और इसमें कोई पैसा नहीं खर्च होने वाला है। इन मंत्रों में से किसी भी एक मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। सबसे पहले एकाक्षरी मंत्र, अर्थात जो एक अक्षर का मंत्र होता है वो है ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः, ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः। और दूसरा है बीज मंत्र, ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः। इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जिन राशि को बृहस्पति का गोचर फल प्रतिकूल सिद्ध होता है या जिनको आराम नहीं मिलता है, जिनको शुभ फल नहीं मिलते, वो बृहस्पति का उपाय करें। ये जो उपाय मैंने बतलाया उसमें से जो भी हो सकता है यथा सामर्थ्य यथा संभव वो करने का प्रयास करें। ये था सिर्फ एक ग्रह का राशिफल या एक ग्रह का गोचर फल जो है बृहस्पति। लेकिन आपकी कुंडली में तो नौ ग्रह हैं। आपकी राशि से बृहस्पति कहाँ है ये मैंने बतलाया, लेकिन आपकी राशि से राहु कहाँ है, शनि कहाँ है, दूसरे ग्रह कहाँ है, क्योंकि नौ ग्रह हैं और आप जब ये एपिसोड देख रहे हैं तब भी प्लेनेट तो अपनी स्पीड से मूव कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में आपकी जन्म कुंडली में दशा क्या है उसका इंपैक्ट सबसे ज़्यादा पड़ेगा। 50% इंपैक्ट दशा का है और 50% गोचर का है। यदि आपको दशा शुभ है और गोचर नेगेटिव हो जाता है तब भी कोई न कोई स्थिति में कंपनसेट हो जाएगा, और या आपकी दशा नेगेटिव है और गोचर अच्छा आ जाता है तो उसका भी कुछ न कुछ कंपनसेशन आपको मिलेगा। तो ऐसी स्थिति में यदि आपकी समस्याएं गंभीर है, आपकी विवाह, संतान, फाइनेंस या फिर जो पेरेंटल प्रॉपर्टी है उससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, ऐसी स्थिति में बृहस्पति से संबंधित आपको जानकारी चाहिए। अर्थात आपकी जन्म कुंडली का विश्लेषण करने से आपको इस गोचर से संबंधित ज़्यादा फायदा मिल सकता है, या आपको क्या उपाय करना चाहिए, कौन से ग्रह का उपाय करना चाहिए, कहाँ तक समय नेगेटिव है, ये सब कुछ आपको पता पड़ सकता है। और ऐसी स्थिति में स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आपको अपॉइंटमेंट बुक करना चाहिए यदि आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण चाहते हैं। और उसके लिए एक छोटा सा प्रोसीजर है, वो प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा और फिर आप और मैं आपकी कुंडली पर, आपकी समस्याओं पर, आपकी जिज्ञासाओं पर और जो आप पूछना चाहते हैं उन सभी पर बात करेंगे, विश्लेषण करेंगे, चर्चा करेंगे और जो भी उपाय संभव होंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा।
तो बृहस्पति की गोचर का एपिसोड यहीं समाप्त करते हैं। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपने और अपने परिवार का बहुत बहुत ध्यान रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।